Hey plantaholics, welcome back to my channel. Hope you all doing well. Friend, this video is all about top 15 heavy flowering plants to grow through cuttings in monsoon season. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको बहुत ही खूबसूरत से heavy flowering plants दिखाऊंगी जिन्हें आप monsoon सीजन में बहुत ही आसानी से बिना किसी रूटिंग हार्मोन के ग्रो कर सकते हैं। तो सबसे पहला जो आप प्लांट देख रहे हो ये है हिबिस्कस का। हिबिस्कस में हाइब्रिड हिबिस्कस हो गया, देसी हिबिस्कस हो गया, कोई भी गुड़हल की वैरायटी हो आप बहुत आसानी से उन्हें cutting के थ्रू लगा सकते हो। इसमें आपको cutting ऑप्ट करने के लिए फाइव टू सिक्स इंचेस की आप cutting ले लीजिएगा और उसमें से लीव्स को आपको हटा देना है। अगर बर्ड आ रही होगी तो उसको भी हटा दीजिएगा। कोशिश ये करिएगा तो थोड़ी पुरानी सी cutting आप ऑप्ट करिएगा, न्यूली cutting को मत लगाइएगा हिबिस्कस की। पुरानी अगर आप लगाओगे तो बहुत जल्दी से वो लग जाएगी, क्योंकि जो न्यू होती है वो थोड़ी सी सॉफ्ट होती है और वो थोड़ा सा उसमें प्रॉब्लम आता है लगने में, नहीं तो वो भी लग जाएगी, लेकिन इनका सक्सेसफुल रेट थोड़ा सा ज़्यादा होता है। और इधर आप देख सकते हो ये हैं देसी हिबिस्कस के, जो कि बहुत अच्छे से गर्मी भर फ्लावरिंग करते हैं। इधर monsoon में भी ये फ्लावरिंग बहुत अच्छे से करेंगे, बस विंटर्स में ही इनमें जाके फ्लावरिंग रुकती है, जो कि हाइब्रिड हिबिस्कस में विंटर्स में बहुत अच्छे से होती है और monsoon में बहुत अच्छे से होती है। तो अगर आप एक हिबिस्कस प्लांट लवर हो तो आपको पूरा साल ही बहुत ही खूबसूरत से हिबिस्कस flowers मिल जाएंगे। अगर आप देसी हिबिस्कस और हाइब्रिड हिबिस्कस दोनों को ही अगर इधर cutting के थ्रू लगा लो तो आपके पास परमानेंट पूरे साल भर के लिए हिबिस्कस के flowers मिल जाएंगे। सेकंड जो आप Flowering Plant देख रहे हो ये है बोगनवेलिया का। ये भी सालों साल आपके घर बना रहेगा, बहुत आसानी से आप cutting के थ्रू लगा सकते हो और इसमें भी आपको काफ़ी सारी वैरायटीज़ मिल जाएंगी। ये जो आप वैरायटी देख रहे हो इसका मुझसे बहुत लोगों ने नाम पूछा था, इसका नाम है चित्रा बोगनवेलिया। काफ़ी ज़्यादा देखने में खूबसूरत से लगते हैं और इसमें भी कलर्स में आपको दूसरा भी वैरायटी इसी की दिखा देती हूँ। ये भी चित्रा ही बोगनवेलिया, लेकिन इसका जो कलर कॉम्बिनेशन है थोड़ा सा अर्लियर वन से थोड़ा सा फ़र्क है। इसमें आपको थोड़े से डार्क कलर के flowers के साथ ये वाइट कलर का शेड दिखेगा। बहुत ज़्यादा देखने में beautiful से लगते हैं। तो कहीं पे भी आपको इसका कोई भी शेड पसंद आता है तो इसको आप cutting के थ्रू बहुत आसानी से लगा सकते हो। नॉर्मल सी garden सॉइल में आप अभी monsoon सीज़न तो होता ही है, हम बहुत सारी cuttings को अगर लगाएंगे तो हमारे पास बहुत ही beautiful सा garden through out the year रहेगा। अगर हमने अच्छे जो Flowering Plants होते हैं उनको cuttings के थ्रू लगा लिया, ज़रूरी नहीं है कि आप नर्सरी से जाकर बाय कर रहे हो। अगर आपको कोई भी ऐसा कलर पसंद आता है तो इसमें भी बोगनवेलिया में भी आप थोड़ी सी पुरानी जो वुडी cutting होगा उसको ऑप्ट करिएगा। उनका सक्सेसफुल जो रेट होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। ये जल्दी ही लग जाती हैं। इनका जो रूटिंग का रेट होता है वो भी बहुत ही तेज़ी से हो जाता है। काफ़ी beautiful से ये लगते हैं जब इनमें इकट्ठे फ्लावर खिलते हैं जाकर। इसके बाद नेक्स्ट जो आप Flowering Plant देख रहे हो ये है सावनी का। सावनी इधर monsoon में बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है। ऑल्दो इसमें जो बर्ड्स वगैरह होते हैं वो अप्रैल में ही आना शुरू हो जाती हैं, फिर मई में जाके थोड़े थोड़े से flowers आपको देखने को मिलेंगे। लेकिन जैसे ही जून आता है और जून मिड के बाद से बारिश तेज़ होना शुरू होती है, इसके जो flowers होते हैं और पूरा आपका जो पॉट होता है वो बिल्कुल भर जाता है और काफ़ी ज़्यादा देखने में खूबसूरत सा लगता है। इसे प्राइड ऑफ इंडिया के भी नाम से जाना जाता है और इसमें भी आपको कलर ऑप्शंस काफ़ी सारे मिल जाएंगे। इस तरीके का आपको मरूनिश रेड कलर का भी मिल जाएगा, इसके साथ साथ वाइट मिल जाएगा जो कि मैं अभी आपको आगे दिखा दूंगी, पिंक मिल जाएगा, वो भी आप देख लीजिएगा। मेरे पास पर्पल शेड नहीं है इसका, पर्पल काफ़ी ज़्यादा देखने में खूबसूरत सा लगता है, वो मैं ढूंढ रही थी तो मुझे मिला नहीं। अगर मुझे इस, इस बार उसकी cutting मिल जाएगी तो मैं उसे cutting से लगाने की कोशिश करूँगी। cutting बहुत आसानी से इसकी भी लग जाती है। तो अगर आपको कोई भी कलर आपके पास नहीं हो और आप इसका कलेक्शन बनाना चाह रहे हो, ये देखिए ये दूसरा पिंक कलर का शेड है, इसमें आपको डॉर्फ वैरायटी भी मिल जाएगी जिसमें प्लांट काफ़ी ज़्यादा छोटा हाइट का होता है लेकिन काफ़ी ज़्यादा देखने में खूबसूरत सा लगता है, उसको भी आप लगा सकते हो। और ये देखिए ये वाइट कलर है, ये भी काफ़ी ज़्यादा देखने में beautiful सा लगता है। ईजी टू ग्रो प्लांट है, cutting के थ्रू बहुत आसानी से लग जाएगा। तो इस बार monsoon में आप बहुत सारे plants को cuttings के थ्रू तैयार कर लीजिए, जो कि काफ़ी ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव भी होता है और आपके पास बहुत beautiful सा कलेक्शन हो जाएगा। और cutting से लगाए हुए plants की बात ही अलग होती है, जो भी आपके पास नहीं होते हैं। इसके बाद नेक्स्ट जो आप प्लांट देख रहे हो ये है डबल चांदनी का। ये भी काफ़ी ज़्यादा हार्डी प्लांट होता है, monsoon में बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है, समर्स में भी बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है। तो इसे भी आप बहुत आसानी से cutting के थ्रू लगा सकते हो। इसमें भी आप पुरानी ही cutting को ऑप्ट करिएगा। देखिए फ्रेंड्स, अगर आप न्यू cutting कोई भी प्लांट की ऑप्ट करते हो तो उसमें ऊपर में ग्रोथ होती है, तो उसमें आपको जो स्टेम जो मिलेगी या फिर जो आप cutting का हिस्सा लोगे वो काफ़ी ज़्यादा टेंडर सा होता है। तो उससे बेहतर ये कि आप थोड़ा सा पुरानी वुडी ऑप्ट करेंगे तो वो cuttings जो होती हैं वो काफ़ी तेज़ी से लग जाती हैं। सिर्फ कुछ ही plants में जो बिल्कुल अभी मैं आपको आगे दिखाऊंगी भी, जिनमें आप न्यू ग्रोथ वाले भी लगा दोगे तो लग जाएंगी, लेकिन ये जो plants होते हैं इनमें आप पुरानी ही जो वुडी स्टेम ऑप्ट करेंगे तो वो तेज़ी से लगेगी। इसके बाद नेक्स्ट जो आप प्लांट देख रहे हो ये है अलमांडा का। अब इस प्लांट में आपसे अगर फ्रेशली ही टूट जाती है कभी गलती से तो आप इसको लगा सकते हो, और अगर आप वुडी लगाना चाह रहे हो तो वो भी आप पुरानी जो होती हैं स्टेम उनको लगाना चाह रहे हो तो वो तो बहुत ही अच्छी बात है, वो बहुत तेज़ी से लग जाएगी। और ये भी काफ़ी ज़्यादा देखने में खूबसूरत सा लगता है। एक सेमी वाइन होती है, अभी आपको मैं इसकी फुल वाइन जो वैरायटी होती है वो भी मैं आपको दिखा दूँगी। काफ़ी ज़्यादा बहुत अच्छे से ये प्लांट monsoon के समय में फ्लावरिंग करता है और इसमें आपको कलर्स भी काफ़ी खूबसूरत से मिल जाएंगे। ये कलर मिल जाएगा, इसके साथ साथ ऑफ वाइट मिल जाएगा। अभी मैं आपको येलो कलर भी दिखा दूंगी। तो मेरे पास तीनों ही कलर हैं, तो अगर आपके पास कोई कलर नहीं है तो इसको भी आप लगा लो, बहुत ही ज़्यादा beautiful से देखने में लगते हैं। और अब जो ये वाला आप देख रहे हो प्लांट, ये बेसिकली वाइन होती है और इसका आप फ्लावर देखिए कितनी beautiful और वाइब्रेंट कलर के इसमें flowers खिलते हैं। तो आपका garden जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा देखने में कलरफुल सा लगता है। तो इस तरीके के plants को अगर आपके पास नहीं है तो आप cutting से थ्रू अब भी लगा लो, बहुत आसानी से इसमें रूटिंग हो जाती है और बहुत तेज़ी से बढ़ भी जाते हैं। और monsoon का सीज़न ऐसा सीज़न होता है जिसमें आप रूटिंग हार्मोनी नहीं, कुछ भी आपको एलोवेरा वगैरह कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है।
बहुत आसानी से नॉर्मल सी garden सॉइल में जो cuttings होती हैं वो लग जाती हैं। इसके बाद नेक्स्ट जो आप प्लांट देख रहे हो ये है पिंक ट्रम्पेट वाइन का, जो कि एक सेमी वाइन प्लांट होता है। काफ़ी ज़्यादा देखने में खूबसूरत सा लगता है। आप देखिए इसके flowers भी तिकोमा की तरीके से ही होते हैं, उन्हीं की फैमिली का ही ये प्लांट है। बहुत ज़्यादा beautiful सा लगता है क्योंकि इसका कलर जो होता है वो जो कॉमन तिकोमाज होते हैं उनसे थोड़ा सा अनयूजुअल सा होता है। तो अगर आपको तिकोमा प्लांट में भी कलेक्शन बनाना पसंद है तो आपको अब इस समय तो बहुत सारी वैरायटीज़ आ गई हैं। तो मेरे पास भी इसका ये कलर है ऑरेंज है, एक मेरे पास येलो था चूँकि वो मैंने ग्राउंड में लगाया था लेकिन अब वो हटवा दिया है। तो उसमें भी एक वैरायटी आई हुई है येलो में भी थोड़ा सा अंदर शेड होता है, तो वो मैं कोशिश करूँगी कि अब अगर मुझे नर्सरी पे मिल जाता है तो मैं उसे ज़रूर से ज़रूर इंक्लूड करूँगी क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा देखने में beautiful सा लगता है। नॉर्मल प्लेन येलो नहीं होता, उसमें थोड़ा सा शेड होता है अंदर को। और ये जो आप देख रहे हो ये है ऑरेंज जुबली तिकोमा का। ये मुझे सभी तिकोमा में सबसे ज़्यादा मेरा फेवरेट है क्योंकि इसका कलर कॉम्बिनेशन बहुत ज़्यादा देखने में खूबसूरत सा लगता है। आप भी देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा वाइब्रेंट ब्लूम्स होते हैं। इसके बाद नेक्स्ट जो आप प्लांट देख रहे हो ये है एक्जोरा का। एक्जोरा एक सेमी शेड में चलने वाला एक permanent Flowering Plant होता है, काफ़ी अच्छे से फ्लावरिंग करता है और बहुत ज़्यादा खूबसूरत देखने में लगता है। जब इसमें इकट्ठे इस तरीके से बंचेज में फ्लावरिंग होती है तो बहुत ही ज़्यादा beautiful सा लगता है। इसे भी आप cutting के थ्रू अभी monsoon सीजन में लगा लीजिए और आप देखिए इस तरीके से इसमें बंच में flowers खिलते हैं। इसमें भी आपको एक ट्री वैरायटी भी मिल जाती है, ड्वार्फ वैरायटी भी मिल जाएगी और नॉर्मल इस तरीके की प्लांट वैरायटी भी मिल जाएगी। तो जैसी भी आपकी चॉइस हो, आपको कहीं से ये प्लांट का कलर आपके पास ना हो तो आप इसकी cutting लाकर लगा सकते हो। बहुत आसानी से इसकी भी cutting लगा, लग जाती है। अभी मैं आपको इसकी ड्वार्फ वैरायटी भी दिखा देती हूँ जो कि काफ़ी ज़्यादा देखने में खूबसूरत सी लगती है। वो ये है फ्रेंड्स, ये ड्वार्फ वैरायटी होती है। इसमें ये होता है कि आपका प्लांट थोड़ा सा छोटी हाइट में होता है लेकिन flowers ये आपको भर भर के देगा। तो काफ़ी ज़्यादा देखने में इस तरीके के भी plants अच्छे से लगते हैं जो कि शॉर्ट हाइटेड होते हैं, लेकिन फ्लावरिंग जब होने की बात आती है तो ये बहुत ज़्यादा अच्छे से फ्लावरिंग करते हैं। आप देख सकते हो कितने beautiful से इसके flowers देखने में लगते हैं और इसमें भी आपको कलर ऑप्शंस बहुत सारे मिल जाएंगे। रेड है, पिंक है, वाइट है, काफ़ी ज़्यादा ये इस तरीके का येलो भी मिल जाएगा। तो आप कलर ना हो तो आपके अगर आस पड़ोस में आप उनसे मांग के भी लगा सकते हो। काफ़ी ज़्यादा एक beautiful एडिशन आपके garden में होगा और monsoon में ये भी प्लांट बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है। तो फ्रेंड्स मैं आपको ऐसे भी प्लांट दिखा रही हूँ जो कि monsoon सीजन में भी इक्वली ही अच्छे से फ्लावरिंग करते हैं। अगर वो समर्स में करते हैं तो वो monsoon में भी बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करते हैं। तो उसमें से एक एक्जोरा प्लांट भी है। इसके बाद नेक्स्ट जो आप प्लांट देख रहे हो ये है हेमेलिया का, जो कि बहुत ज़्यादा जब तेज़ धूप होती है, हार्श समर्स होता है, उसमें तो ये फ्लावरिंग बहुत अच्छे से करता है, लेकिन monsoon में भी इसमें बहुत अच्छे से फ्लावरिंग होती है। तो इसे भी आप cutting के थ्रू बहुत आसानी से लगा सकते हो। इसको भी मैंने इसका मदर प्लांट से cutting से ही तैयार किया था एक प्लांट, वो भी मैं आपको अभी दिखा देती हूँ, उसके जस्ट बगल में है।
तो आप भी इस तरीके से इसकी ये जो आप प्लांट देख रहे हो ये मेरा cutting से ही तैयार किया हुआ प्लांट है। तो आप भी बहुत आसानी से इधर monsoon में इस प्लांट को लगा लीजिए। बहुत ज़्यादा देखने में खूबसूरत सा लगता है, इसका भी कलर कॉम्बिनेशन बहुत ही ज़्यादा beautiful सा लगता है। इसमें भी आपको नॉर्मल जो देसी वैरायटी होती है और इस तरीके की हाइब्रिड वैरायटीज़ भी मिल जाएंगी। इसके साथ साथ आप जो रोज़ प्लांट लवर्स हैं उनको तो मैं हाईली रिकमेंड करूँगी कि आप इस तरीके से देसी गुलाब की cuttings को ज़रूर से ज़रूर लगा लो। ये जो आप cuttings देख रहे हो, plants देख रहे हो, इन्हें मैंने cutting से ही तैयार किया था और अब जाकर ये बहुत अच्छे से एक पूरा अच्छा हेल्दी प्लांट हो गया है और इसमें फ्लावरिंग भी बहुत अच्छे से होती है। तो इस प्लांट को भी मैं हाईली रिकमेंड करूँगी कि आप इस समय cutting से लगा लो। ऑल्दो ये जो आप क्लिप देख रहे हो थोड़ी पुरानी है, लेकिन जब इसमें फ्लावरिंग होती है तो इसी तरीके से होती है जब मौसम थोड़ा सा सूदिंग होता है, क्योंकि अब monsoon सीज़न लग गया है तो अब इसमें फ्लावरिंग इसी तरीके से होगी। गर्मी में जाके थोड़े flowers ज़रूर खिलते हैं लेकिन मुरझा से जाते हैं या फिर फ्लावर का साइज़ छोटा सा होता है, लेकिन अब जाकर इनमें फ्लावरिंग बहुत अच्छे से होगी और flowers का साइज़ भी बढ़ जाएगा। तो इन्हें भी आप cutting से ज़रूर से ज़रूर लगा लो। इधर जो आप नेक्स्ट प्लांट देख रहे हो ये है जीनिया का। ये भी काफ़ी ज़्यादा देखने में खूबसूरत सा लगता है। समर्स का प्रोफ्यूज ब्लूमर है, monsoon में भी बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है। इसमें बस आपको एक चीज़ ध्यान ज़रूर से ज़रूर रखना है, आप पानी की देखिए दिक्कत तो नहीं आएगी monsoon के टाइम में जबकि बारिश होती है, लेकिन जब भी आप बहुत ज़्यादा कई दिनों से बारिश होती है तो फंजीसाइड पाउडर ज़रूर इसकी सॉइल में मिला दीजिए। इसको भी आप cutting के थ्रू बहुत आसानी से लगा सकते हो। काफ़ी ज़्यादा ये प्लांट देखने में लगता है और ये भी आपके पास दो साल तक के लिए भी बना रहेगा। आप इसको परमानेंट भी कर सकते हो। बहुत अच्छा देखने में खूबसूरत सा प्लांट होता है, तो इसे भी आप अपने garden में ज़रूर से ज़रूर लगाइए। इससे आप सीड्स के भी थ्रू लगा सकते हो, cutting के भी थ्रू लगा सकते हो, आसानी से लग जाता है। बहुत ही ज़्यादा देखने में भी खूबसूरत से लगते हैं, वाइब्रेंट कलर के इसके ब्लूम्स होते हैं। इसके बाद नेक्स्ट जो आप प्लांट देख रहे हो ये है अरेबियन जैस्मिन का, जिसे मोगरा भी कहते हैं। इसकी फ्रेश cutting बहुत आसानी से लग जाती है क्योंकि मैंने खुद लगाई है। इसकी मुझसे तो गलती से टूट गई थी एक बार cutting, तो वो मैंने जस्ट नॉर्मल सी garden सॉइल में लगा दिया था, बहुत आसानी से लग गई थी। इवन उसकी मैंने लीव्स भी जो थी वो छोड़ ही दी थी, ऐसे ही जस्ट लगा दिया था क्योंकि लगती है कि नहीं लगती, लेकिन लग गई थी वो। तो आप इसकी कैसी भी cutting हो लगा लो, काफ़ी ज़्यादा देखने में ये प्लांट खूबसूरत तो लगता ही लगता है, फ्रेगरेंट flowering plant होता है। तो ऐसे plants को अपने garden में ज़रूर से ज़रूर इंक्लूड कीजिए जिसमें से खुशबू भी आए, तो आपके garden का जो माहौल होगा वो बहुत ही ज़्यादा देखने में खूबसूरत सा लगेगा और थोड़ा सा प्लीजिंग इन्वायरमेंट भी होगा। तो आप इस तरीके के flowering plants को ज़रूर से ज़रूर लगा लीजिए, जैसे कि देसी गुलाब हो गया, इस तरीके का आपका मोगरा का प्लांट हो गया, जो कि cutting के थ्रू बहुत आसानी से लग जाते हैं। तो इसे भी इधर monsoon में ज़रूर लगाइएगा। इसके बाद नेक्स्ट जो आप प्लांट देख रहे हो ये है यूफोरबिया मिली का, जो कि काफ़ी ज़्यादा हार्डी होता है। बहुत आसानी से cutting के थ्रू आप कभी भी लगा लो, इधर monsoon में भी लगा लोगे तो इसकी cutting बहुत आसानी से लग जाएगी। cutting लगाते समय बस ध्यान दीजिएगा, इसमें कांटे बहुत ज़्यादा होते हैं, तो थोड़ा सा एहतियात बरत के ही इसकी cutting को निकालिएगा। और ये इसकी ड्वार्फ वैरायटी है जिसमें flowers जो होते हैं वो थोड़े से छोटे छोटे से साइज़ में होते हैं और नॉर्मल जो देसी वैरायटी होती है इसमें flowers आपको बड़े साइज़ के मिलते हैं, लेकिन ये एक हैवी FLOWERING PLANT होता है तो इसे भी आप cutting के थ्रू अभी लगा सकते हो। इसके बाद नेक्स्ट जो आप FLOWERING PLANT देख रहे हो ये है विंका का। इसकी भी आप नॉर्मल से छोटी भी cutting लगा दोगे वो भी लग जाएगी, लेकिन बारिश के समय में थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, बहुत ज़्यादा जब बारिश हो रही हो तो इसकी cutting को आपको थोड़ा सा शेडी एरिया में रख देना, नहीं तो इसमें फंगस भी लग सकता है। इसमें आपको थोड़ा सा फंजीसाइड पाउडर अगर आप लगा कर cutting को लगाते हो तो cutting का जो सर्वाइवल रेट होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। तो आप इस तरीके से भी इसकी cutting को लगा सकते हो, काफ़ी ज़्यादा देखने में खूबसूरत सा लगता है। permanentplant होता है, आपके पास सालों साल बना रहेगा, जो कि इसकी देसी वैरायटी होती है। ये जो आप वाइट एंड पिंक देख रहे हो, हाइब्रिड को बचाना थोड़ा सा मुश्किल होता है, कई बार बच भी जाते हैं लेकिन साल दो साल ही बचते हैं, उसके बाद वो ख़राब हो जाते हैं। तो आप इसे भी cutting के थ्रू आसानी से अभी लगा लीजिए, काफ़ी ज़्यादा कलरफुल आपका garden देखने में लगेगा। समर्स में तो ये बहुत अच्छे से FLOWERING करता है, इवन monsoon में भी इसमें FLOWERING बहुत अच्छे से होती है। इसके बाद नेक्स्ट जो आप प्लांट देख रहे हो ये है जेट्रोफा का। ये एक हार्डी प्लांट होता है, इसकी भी cutting बहुत आसानी से लग जाती है और इधर आप monsoon के सीज़न में लगा लो। अगर आपको छोटे-छोटे से क्यूट से flowers अपने garden में पसंद है तो इस तरीके के प्लांट को भी ज़रूर अपने garden में इंक्लूड करिए, जिसके flowers तो छोटे साइज़ के होते हैं लेकिन लीव्स जो होती हैं वो काफ़ी बड़ी-बड़ी साइज़ की होती है। मैंने भी इसकी cutting लगाई हुई है गमले में, जो कि बहुत अच्छे से चल रही है। तो अगर आपको भी इस तरीके के FLOWERING PLANTS पसंद है जिसमें flowers खूब गुच्छों में आए, इस तरीके से बंच में FLOWERING करे, थ्रू आउट द ईयर करे, बस विंटर्स का डोमिनेंसी का पीरियड होता है, नहीं तो ये सालों साल बहुत अच्छे से FLOWERING करता है। तो इस प्लांट को भी आप इस समय cutting के थ्रू बहुत आसानी से लगा सकते हो। तो फ्रेंड्स आई होप आप लोगों को मेरा ये आज का वीडियो पसंद आया होगा और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि अब तक आपने कितने plants को cuttings के थ्रू तैयार किया है। तो वीडियो पसंद आया है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Hope you like the video. Thank you so much.